हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल aim railway में। आज हमारी question आंसर की क्लास है, क्लास नंबर 22 है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, most important points for DFCCIL 2021 last minute revision के लिए जो पॉइंट्स हैं उसका पूरा बुक कंपाइल हो चुका है। जैसे कि इंपॉर्टेंट इंडेक्सेस है, जैसे आ, इंडिया के अलग अलग स्टेट्स की rank according to crop production, according to you know dairy production and all, तो वो सारा इकट्ठा कंपाइल कर दिया गया है। Lok Sabha seat, Rajya Sabha seat, legislative assembly seats and so many more. तो आप क्या करना, इसका एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाकर पब्लिश कर दिया है जब मैंने इसका लॉन्चिंग किया था इस बुक का, तो वो वीडियो आपने अच्छे से देख लेना है और इसको परचेस करने के बाद इससे अच्छे से रिवीजन करना है, ठीक है। मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आप इसको परचेस कर पाओगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट question क्या कहता है, which court exercise the jurisdiction of the union territory of Lakshadweep. तो देखिए, एक बात जान लीजिए कि हर एक स्टेट का या हर एक यूटी के लिए अलग-अलग हाई कोर्ट नहीं होता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे जो लक्षद्वीप है उसका high court Kerala high court है। एक्चुअली जो भी बड़े-बड़े केसेस चलेंगे वो केरला हाई कोर्ट में चलेंगे लक्षद्वीप के। ऐसा क्यों? ऐसा ऐसा कोई कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ नहीं है कि भाई अलग-अलग यूटी के लिए अलग-अलग हाई कोर्ट होना चाहिए या फिर स्टेट के लिए अलग-अलग, ऐसा कुछ भी नहीं है। बट हाँ, ऐसा लिख कर गया, मतलब you know लिखा गया है कि एक कोर्ट दो से तीन स्टेट का या दो से तीन यूटी का कारभार कार्यभार जो है संभाल सकता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। जैसे अंडमान एंड निकोबार का है, अंडमान एंड निकोबार के जितने भी केसेस चलते हैं वो एक तो कोलकाता हाई कोर्ट में चलते हैं, ठीक है। आ, पहले मद्रास में चलते थे बट अभी कोलकाता हाई कोर्ट में चलते हैं। तो ऐसे आपको question बन सकता है इससे इंटरलिंक करके। तो आपने क्या करना है कि अभी अगर आपके पास कोई बुक वगैरह अवेलेबल है या फिर आपने मेरा टू थर्टी नाइन वाला बुक परचेस कर रखा है तो उसमें मैंने पूरा एक लिस्ट दिया था कि कौन से स्टेट यूटी का कौन सा हेड हाई कोर्ट है, ठीक है। तो वो आपको याद कर लेना है। इस question क्या कहता है, by which amendment of constitution of Delhi was made NCT, ठीक है। तो नेशनल कैपिटल टेरिटरी कब बनाई गई और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कब इसका जो है अमेंडमेंट किया गया। तो दिल्ली जो है sixty ninth constitutional amendment act के तहत राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बना है। क्या बना है? एनसीटी, नेशनल कैपिटल टेरिटरी बना है। तो इसका राइट आंसर क्या बनता है? Option B is the right answer, sixty ninth constitutional amendment act. Next है, who among the following can remove the governor from his office. तो देखो, गवर्नर जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट के प्लेजर पे ही उसका टेन्योर होता है। आज से उसका टेन्योर लिखा नहीं गया है कि इतने सालों के लिए चलेगा <clears throat> या फिर you know like कि उनका कुछ एक स्टेट से ज़्यादा दो दो स्टेट्स जो है गवर्नर संभाल सकते हैं, ऐसे नहीं कि सिर्फ एक स्टेट पे ही गवर्नर होगा, एक गवर्नर दो स्टेट संभालता है। सेकेंडली, अगर प्रेसिडेंट चाहे तो इनको इनके पोस्ट से निकाल सकते हैं, जैसा कि मैंने कहा, तो प्रेसिडेंट है जो इन्हें निकाल सकते हैं, only one person president. Secondly, इनका इम्पीचमेंट करने के लिए कोई भी प्रोसीजर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी नहीं गई है। ये भी question बहुत बार बनता है कि क्या गवर्नर का इम्पीचमेंट करने का प्रोसीजर लिखा गया है, तो बिल्कुल नहीं। Impeachment vice president, president, CJI, ठीक है, इन लोगों का होता है, गवर्नर का इम्पीचमेंट नहीं होता, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट question क्या कहता है, the proposal to remove vice president can be move in. तो अभी जस्ट मैंने आपको कहा कि जो वीपी होता है वाइस प्रेसिडेंट का, जो इम्पीचमेंट होता है, ठीक है, उनको निकालने की जब बात चलती है तो वो कौन से आ, क्या कहेंगे उसको, राज्यसभा में चलती है, लोकसभा में चलती है, कौन से सदन में चलती है, तो ये सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा में चलती है। कहाँ पे चलती है? केवल और केवल राज्यसभा में चलती है, राज्यसभा ओनली। और एक question है वाइस प्रेसिडेंट से ही रिलेटेड कि भाई जो हेड होता है, कौन से सदन का हेड, उसका मेंबर नहीं होता। ये question बहुत बार पूछा गया, तो याद रखना। राज्यसभा का हेड जो होता है, ठीक है, चेयरमैन कौन होते हैं? वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट होते हैं, लेकिन ये राज्यसभा के सदस्य नहीं होते, ये इलेक्ट होकर आते हैं, ठीक है। अल्टीमेटली इनको प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, बट ये इलेक्ट होकर आते हैं। और जो राज्यसभा के वाइस जो वाइस चेयरमैन होते हैं वो एक्चुअली राज्यसभा के मेंबर होते हैं। ये समझ में आ गया आपको कि वाइस प्रेसिडेंट जो है, ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट को एक्स ऑफिसर चेयरमैन होते हैं। एक्स ऑफिसर का मतलब होता है कि भाई अतिरिक्त कार्यभार देना, तो ex officio chairman of Rajya Sabha. Secondly, vice president को वाइस प्रेसिडेंट बनने की सैलरी नहीं मिलती है, उनको राज्यसभा के चेयरमैन बनने की सैलरी मिलती है। वाइस प्रेसिडेंट राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, और जो सदस्य होते हैं उनमें से एक सदस्य वहाँ अपॉइंट किया जाता है as vice chairman of Rajya Sabha. तो सारी बातें समझ में आ चुकी होगी, ठीक है। नेक्स्ट question क्या कहता है, which is the largest Lok Sabha of India, ज़्यादा है, ठीक है। नेक्स्ट question क्या कहता है, under which article of Indian constitution reservation has been given for the scheduled caste and scheduled tribes in the Lok Sabha. तो लोकसभा में तो देखो इनको लोकसभा रिजर्वेशन जो मिला है ये आर्टिकल 330 के तहत मिला है, 330 के तहत लोकसभा में रिजर्वेशन किसको मिला है, आ, हमारे schedule caste and schedule tribes को, ठीक है। आर्टिकल 330 आपको याद रखना है। नेक्स्ट question क्या कहता है, the article 123 of constitution deals with. तो आर्टिकल 123 जो है वो कौन से किससे संबंधित है एक्चुअली? तो ये राष्ट्रपति के अध्यादेश से संबंधित है, प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस कहते हैं जिसे। एक्चुअली होता क्या है, देखो दो सदनों के बीच में जो मीटिंग होती है, जो भी उनकी एक्चुअली छः महीनों के गैप, छः महीने से अगर ज़्यादा गैप हो रहा है, जैसे कि अभी पैंडमिक की वजह से मीटिंग नहीं हो पा रही थी, ठीक है, मीटिंग नहीं हो पा रही थी, लोग नहीं बैठ पा रहे थे, जो भी हमारे एमएलए है, एमपी है, वो बैठ नहीं पा रहे थे बिकॉज ऑफ पैंडमिक। और कभी-कभी ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि दो सदन के जो मीटिंग होते हैं उसमें छः महीने से ज़्यादा, अगर छः महीने से ज़्यादा, ये ध्यान में रखना, ये question बनता है, छः महीने से ज़्यादा गैप हो जाता है और ऑल ऑफ सडन कोई ऐसी इमरजेंसी आ जाती है जिससे रिलेटेड कोई ना कोई डिसीजन लेना पड़ता है कैबिनेट मिनिस्टर्स को। तो कैबिनेट मिनिस्टर क्या करते हैं, वो जो भी डिसीजन है वो डायरेक्टली अध्यादेश आर्टिकल 123 जो राष्ट्रपति के अध्यादेश के अनुसार राष्ट्रपति की साइन लेके उस आ, कानून को डायरेक्टली वो एक्ट में कन्वर्ट कर देते हैं। मतलब अल्टीमेटली अगर क्या होता है ना, कोई भी कानून करना हो तो दो भी सदनों की, लोकसभा राज्यसभा दोनों का भी परमिशन लेना पड़ता है। बट कोई सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि भाई उन दोनों का सिटिंग होना ज़रूरी, मतलब सिटिंग होना पॉसिबल ही नहीं है, तब जाके आर्टिकल 123 के तहत सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट की साइन ली जाती है और वो कानून बना दिया जाता है, एक्ट बना दिया जाता है। फिर जैसे ही इनकी दूसरी मीटिंग हो जाती है, जैसे सपोज कि दो तीन महीने पहले ऐसा अध्यादेश निकला, ठीक है, प्रेसिडेंट का अध्यादेश निकला और फिर वो एक्ट आ गया, एक्ट आ गया, अब क्या आ गया, अब तीन महीने बाद इनकी सिटिंग हुई, लोकसभा की भी सिटिंग हुई, राज्यसभा की भी सिटिंग हुई, ठीक है। इनका जो सिटिंग होता है तब इनको छः वीक दिए जाते हैं। कितने वीक दिए जाते हैं? छः वीक दिए जाते हैं कि भाई ये जो अल्टीमेटली हमारा अध्यादेश निकला था तीन महीने पहले या वॉट एवर टाइम, उसको क्या हम परमानेंटली एक्ट करार कर दे या फिर उसको परमानेंटली ख़त्म कर दे। तो ये छः वीक का एक टाइम होता है, छः वीक छः मंथ का एक टाइम होता है, छः डेज़ का। तो सिक्स वीक सिक्स मंथ ऐसे करके आपको वो भी याद रखना है। तो ये question बहुत ही बार पूछा गया है, आर्टिकल वन टू थ्री के तहत क्या क्या चीज़ें होती है, क्या क्या उसका you know president के क्या क्या हक में आती है बातें। तो आपने क्या करना है, प्लीज़ इसको एक बार डिटेल में पढ़ लो, ठीक है, आर्टिकल वन टू थ्री को डिटेल में पढ़ लो। नेक्स्ट question क्या कहता है, which of the following is the most famous idol of the Chola period. तो निम्नलिखित में से कौन सा चोल काल का सबसे प्रसिद्ध मूर्ति है? तो ये नटराज की मूर्ति है, आप लोगों को पता होगा साउथ में चोला पीरियड के टाइम पे नटराज की मूर्ति को बहुत ही ज़्यादा माना जाता था, प्रसिद्ध मूर्ति मानी जाती थी ये, ठीक है। सिंपल question था ये। नेक्स्ट question क्या कहता है, चार वेदास होते हैं हमारे, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। ये सारे वेदास मैंने एक्चुअली पढ़ा रखा है। हिस्ट्री के मेरे अगर आप लेक्चर देखोगे पिछले महाराष्ट्र के पोस्ट की जब एग्ज़ाम्स हुई थी तब उनको हमने कवर किया था टॉपिक्स। मैंने medieval history and ancient history cover की थी, मॉडर्न हिस्ट्री कवर नहीं हो पाई थी तब। तो वो आप लोग अगर लेक्चर कर लोगे तो भी सफिशिएंट हो जाएगा आपके exam के लिए, ठीक है। नेक्स्ट question क्या कहता है, Husri and Bihuna are dance forms of which state. तो हुसरी और बिहुना जो है ये वेस्ट बंगाल से रिलेटेड है, मतलब वेस्ट बंगाल जो स्टेट है वहाँ से ये रिलेटेड है। तो आपको फोक डांस याद करने, फोक डांस में भी इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट याद कर लो। सबसे पहले तो क्लासिकल जितने भी हमारे डांस डांस फॉर्म्स है वो याद करो और उनका ओरिजिन कहाँ से वो याद करो। और स्टेट्स में फोक डांस तो इतने ज़्यादा है स्टेट्स के कि मतलब you know कि नहीं कर पाएगा आपका माइंड इतना शा ये नॉट लाइक दैट कि आपका माइंड उतना डेटा ग्रैब नहीं कर पाएगा, एक टाइम आएगा कि आप भूल जाओगे। तो इससे अच्छा आप काम करो, जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो कैसे समझेगा आपको कि भाई ये इंपॉर्टेंट है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, तो सिर्फ और सिर्फ आप जब पीवाईपी paper लगाओगे तभी समझ में आएगा। तो पीवाईपी paper देख लेना, कोई भी एसएससी सीजीएल के paper उठा लो, पूरे सेट लगा दो, एसएससी सीजीएल के तीस सेट लगा दो, आने जो पिछले कितने 2021 का कंसिडर करो और फिर पिछले पाँच साल के सारे सेट लगा दो, और उसमें जितने भी फोक डांस के question मिलेंगे आपको वही आप लोग याद कर लेना, ज़्यादा याद मत करना, ठीक है। नेक्स्टली टेस्ट सीरीज़ अगर आप नहीं लगा रहे हो तो आप गलती कर रहे हो, टेस्ट सीरीज़ मस्ट है आप लोगों के लिए। टेक्स्ट बुक की टेस्ट सीरीज़ लगाना, मेरा कोड यूज़ करना C T M V seven N, जो दस परसेंट आपको इंस्टेंट डिस्काउंट दे देगा। आपका जो है जितना भी उसका प्राइस होगा उसमें दस परसेंट आपको कम मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा। आप वन मंथ का ट्रायल कर सकते हो, उनका वन मंथ का सब्सक्रिप्शन है। वैसे उनका जो पूरा ईयरली सब्सक्रिप्शन है वो बहुत ही you know like affordable है, तो आप वो भी खरीद सकते हो, ठीक है। इतने ही क्वेश्चंस थे। Thank you so much for watching. Please subscribe to my channel, share this video, like this video and please keep revising. Thank you.